मार्कशीट बन गई। एक बार और बना कर देखना है ना, फिर अगर कोई दिक्कत आएगी तो फिर अपन दोबारा से उसके फंक्शन को समझेंगे जहाँ दिक्कत आएगी। ये नहीं कि पूरा A to Z, A to Z तो वैसे भी आपने पूछोगे क्योंकि आपने कर लिए होंगे, क्यों टाइम वेस्ट करोगे। आपसे बस यही नहीं देखो ओवरऑल ग्रेड में ही दिक्कत आई थी होगी इसमें, बाकी चीज़ें कॉमन है ना, नॉर्मल if लगाना है यहाँ तो, है ना। बन गया होगा ये, बना कि नहीं बना? बन गया। आज हम बनाते पहले क्या, Electricity bill. Electricity bill सबको पता है, घर में आता है, पर काम कैसे करता है वो भी हम यहाँ पे देख लेंगे। तो हम नई सीट ओपन करते हैं, नई सीट ओपन करते बन जाएगा सबसे, बनेगा कि नहीं बनेगा? बन जाएगा। न्यू ब्लैंक वर्कबुक, और यहाँ लाके हमने नॉर्मल कंटेंट लाकर पेस्ट कर दिए और कंटेंट को हम कर देते हैं सीधे क्लियर। क्लियर फॉर्मेटिंग करेंगे, ऑल करेंगे? ऑल नहीं करेंगे, सिर्फ फॉर्मेटिंग करेंगे। क्यों? क्योंकि हमको उसको फिर से फॉर्मेट करना है। तो अभी हम कंटेंट टाइप ना करना पड़े इसलिए अपन ने क्या करें, सिर्फ फॉर्मेटिंग को हटा दिए। कंटेंट आप लिख लोगे, ऐसे लिखोगे कि नहीं लिखोगे? देखो यहाँ अपन कर देते हैं मर्ज एंड सेंटर, और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो कर देते हैं क्या, डार्क ब्लू, ठीक। और ये जो प्रैक्टिस शीट लिखा है इसको भी क्या कर देते हैं, मर्ज एंड सेंटर। और यहाँ इसको भी क्या कर देते हैं, थोड़ा सा बड़ा, चाहे तो आप फॉन्ट बदल दो, जो भी करना है। ये हेडिंग लिखी है, हेडिंग को भी क्या करेंगे, अब कौन कौन सी हेडिंग किस लिए काम आती है वो भी हम अभी देखेंगे। और, और क्या करना बताओ जरा, बॉर्डर लाना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे हम इनको हटा देते हैं। देखो ध्यान से देखो, सीट बनी है हमारी, सीट को और एडजस्ट करना तो आपको पता होना चाहिए। जैसे ये देखो यहाँ पे आप कर्सर से, मतलब जो माउस है उससे आप डबल एरो आती है तो इसकी बिट्स को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। अगर कोई बिट ज़्यादा हो गई है और आपको अपने हिसाब से खुद से एडजस्ट करना तो इस पर डबल क्लिक भी कर सकते हो, है ना, पता है नहीं। डबल क्लिक करोगे देखो जितनी बिट है उतनी ही ले लिया उनने। उसके अलावा मैंने रो और कॉलम लाना बता दिया था। जब ये सेलेक्ट है, देखो सेलेक्ट करने का तरीका क्या होता है कि यहाँ पे जो डी लिखा है, डी को सेलेक्ट करें मतलब एक कॉलम सेलेक्ट है। अगर आप ई के सामने कोई लाना चाहते हैं तो ई को सेलेक्ट कर लो, सिर्फ क्लिक करना, देखो ध्यान से, कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं, है ना, सिर्फ क्या कर रहे हैं, क्लिक। तो ऐसे क्लिक कर रहे हैं और अगर हम कंट्रोल के साथ प्लस दबाते हैं देखो एक कॉलम जुड़ गया होगा, और कंट्रोल के साथ माइनस दबाएंगे तो कॉलम हट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, देखो ये दिख रहा है आपको। अब यहाँ पे हमको ऊपर लाना तो क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ प्लस और माइनस करेंगे तो हाँ हट जाएगा। एक और चीज़ देखो, मैं एक चीज़ और बताता हूँ, हमने यहाँ पे वन टू थ्री लाना देखे थे क्या, देख लिए किससे लाते थे, इसी पॉइंट से, ऑटो फिल वाला यानी कि फिल पॉइंटर बोल सकते हैं इसे। तो जब हम खींचते थे तो क्या आ रहा देखो जरा, वन वन एक दो तीन चार लाने का तरीका क्या था कि आप दो भी लिख दो और यहाँ से आप दोनों को सिलेक्ट करके ऐसे ला लेते थे, ये बन जाएगा। पर हम चाहते हैं कि सिर्फ एक ही लिखें और एक से ही हम गिनती ले आए। तो देखो यहाँ हम सिर्फ किससे पकड़ कर खींच रहे हैं, लेफ्ट से, पर अभी हम प्रेस करेंगे कंट्रोल, कीबोर्ड में कंट्रोल की दी, कंट्रोल दबाएंगे और यहाँ देखो आपको देखो एक प्लस के ऊपर एक और प्लस बैठ गया आकर, बैठा है। तो इसका मतलब प्लस तो लाएगा, फिल करेगा, और एक और प्लस बोल रहा है कि एक एक प्लस भी करेगा, बोल रहा है। तो देखो यहाँ देखो बोल रहा है कि नहीं, वही समझ में आ जाएगा।
समझ गए? तो अगर आप कंट्रोल के साथ फिल खींचते हो, मतलब फिल को पकड़ के नीचे खींचते हो, तो क्या होगा, गिनती प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। पर अगर हमको टेबल प्रिंट करना तो टेबल के लिए तो हमको लिखना ही पड़ेगा, लिखना पड़ेगा कि नहीं? पर अगर आप इसी में कंट्रोल के साथ खींच दोगे तो एक दो तीन चार आ जाएगा, एक दो तीन चार नहीं आएगा, दो तीन चार पाँच आ जाएगा, ठीक है। चलो ये याद रखा करो, कुछ चीज़ें नोट कर लिया करो। ये हो गया हमारा सबसे पहला मीटर नंबर रहता है। आप यूनिट देखते हो, मीटर देखे कि नहीं, डिजिट चलते रहती है, लाइट जलते रहता है, रेड वाला जो जो भी है। और उस मीटर में मतलब उस मीटर के ना सामने लिखा रहता है जिस व्यक्ति के नाम पे कनेक्शन है, ठीक। उसके अलावा बिल की लास्ट डेट आती है कि नहीं, और कब से पे करना है या कब पे करना वो भी आपको दिखा रहता होगा। अब ये पूरा ही हट गया है, इसको अपन डेट फॉर्मेट में कर लेते हैं। डेट फॉर्मेट मतलब समझ रहे हैं, डेटा टाइप में जाएंगे और क्या करेंगे, शॉर्ट डेट या लॉन्ग डेट। शॉर्ट डेट क्यों? क्योंकि हमको पूरा लिखा आना नहीं चाहिए, वेडनेसडे, जनवरी, दुनिया भर का, हमको चाहिए शॉर्ट डेट। तो देखो डेट में था ये, तो डेट में देखो लास्ट डेट क्या है। उदाहरण के लिए हम मान लेते हैं एक डेट लिख लेते हैं, आज की डेट क्या है, आज जो डेट है हमारी सात तारीख, लास्ट डेट बोल दो बारह तारीख है, ऐसा हम मान लेते हैं। तो बारह हम लिखे और ऐसे लिख देते हैं मार्च, लिख सकते हैं बारह मार्च। तो देखो यहाँ लिखा आ गया होगा तीन मतलब मंथ और बारह मतलब बारह मार्च है ना, और दो हज़ार चौबीस। इसको बारहवां महीना दिसंबर मत पहुंचा देना, तीन बारह है ना। अब इसको कंप्लीट सभी के लिए तो कॉमन लास्ट डेट रहेगी ना, कि किसी किसी के लिए आगे पीछे रहती कॉमन। तो यहाँ कंट्रोल डी करेंगे, कंट्रोल डी मतलब सब में फिल हो गया, ठीक है, ये भी पता होगा आपको। अब हम पे डेट, अब पे डेट में कई जल्दी पे कर देते, कई देर से पे करते, कई आखिरी डेट में पे करते, कई इतने आलसी रहते दो चार दिन बाद पे करते। तो सबके लिए नियम कानून कैसा रहेगा, थोड़ा अलग रहेगा। लास्ट डेट के दिन तक जो पेड करेगा उसके लिए कोई भी पेनाल्टी नहीं, पर उसके बाद से क्या होगा, पेनाल्टी शुरू हो जाएगी। तो एक नियम के अनुसार देखें तो पाँच दिन दस दिन तक एक निश्चित प्राइस लगता है, पचास रुपये जितना भी, और उसके बाद बढ़ते जाता है, ठीक है। तो हम ऐसा मानेंगे कि निश्चित ही लगेगा। तो देखो यहाँ देखो, अभी तो ये हमने, चलो यहाँ हम सुधार देते हैं। मान लो कोई व्यक्ति ने कितने तारीख को कर दिया, आज कितनी तारीख है, सात है ना, तो आज की डेट में ही कोई व्यक्ति ने पे कर दिया, मतलब सात तारीख को ही। कोई कर देता है आठ मार्च को, ठीक है, कोई कर देता है नौ मार्च को, कोई करेगा इसमें कब, बारह मार्च को, और कई इतने महान है जो चौदह मार्च को करेंगे, चौदह मार्च को उनको फुर्सत मिलेगी तो चौदह को कर देंगे। कई और महान होंगे तो क्या करेंगे, फिर यहाँ कर दो। ज़्यादातर कब पेड होता है बिल, लास्ट डेट में होता है कि नहीं होता, तो अपन बारह को ज़्यादा और यहाँ पे डाउन कर देते। ये बारह को ज़्यादातर लोगों ने पे करे, कुछ ने पहले पे कर दिए और कुछ ने लास्ट में पे करे, सब कॉमन हो गया। मतलब यहाँ पे लास्ट वाली डेट वाली भी हो गई, लास्ट डेट के बाद वाली भी हो गई और पहले वाले भी। अब यूनिट भी डिपेंड करती है कि कितनी यूनिट आई है, होता है कि नहीं होता। जैसे आपने देखा होगा होम प्लान रहता है और एक कमर्शियल प्लान रहता है, तो कमर्शियल वालों की यूनिट ज़्यादा आती कि नहीं आती, कैसे पता चलेगा?
यूनिट ज़्यादा दिख गई मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है, गड़बड़ है मतलब अंदर बड़े बड़े यंत्र चलाए जा रहे हैं, है ना। तो उससे क्या समझ जाएंगे कि भाई कमर्शियल है। और एक यूनिट निश्चित है उसमें आती है कि भाई दो सौ आ गई या तीन सौ आ गई, तो अपन सोचेंगे होम प्लान है, ठीक है। तो हम ऐसा मान लेते हैं इस यूनिट में अपने हिसाब से, आगे आप कोई भी मान सकते हो। हम मान लेते हैं कि हाँ दो सौ आई, एक सौ निन्यानवे तक आई है, इसका मतलब होम प्लान, और दो सौ जैसे आ गई मतलब क्या हो गया, कमर्शियल प्लान, ठीक है। आप कमर्शियल प्लान का रेट अलग रहता है और होम प्लान का रहता कि नहीं रहता। जैसे होम प्लान में देखें पाँच रुपये यूनिट लगेगा और कमर्शियल में दस, ऐसा मान लो अपन, ज़्यादा भी लग सकता है कम भी लग सकता है। तो यहाँ पे यूनिट लिख लिया अपन ने, किसी में देखो दो सौ से ज़्यादा लिखी क्या, लिखिए, और बाकी में दो सौ से कम, तो जो दो सौ से कम है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाए, पाँच रुपये के हिसाब से गुणा हो जाए, और दो सौ से अधिक वाले दस रुपये के हिसाब से हो जाए। इतना ही करना है ना। तो क्या लगेगा, कंडीशन लगेगी कि नहीं, इफ लगेगा तो लगा दें अपन, कहाँ लगाएंगे, अमाउंट में, इक्वल लगा और क्या लगाना है, इफ, ब्रैकेट स्टार्ट करें, किस सेल में लगाना बताओ जरा, इसी में लगाएंगे, इसी में लगाएंगे ना, ई फोर में। तो ई फोर बड़ा है या बराबर है दो सौ के बड़ा है या दो सौ के बराबर है तो ही दस रुपए से गुणा हो, यही बोल रहे हैं ना अपन। और जैसे ही छोटा होगा उससे तो पाँच रुपए से, बस इतना ही करना। अब गुणा करना है कि एज इट इज प्रिंट करना है, जैसे हमको जो लिखे हैं वही प्रिंट होता था, कल लिखते थे अपन फेल पास लिखते थे, तो फेल लिखे थे फेल ही आता था, पास लिखे तो पास आता था, पर हमको लिखना नहीं है, हमको क्या करना है, गुणा भाग करना है, करना है। तो और गुणा भाग को करने के लिए कॉमा तो लगेगा ही, परंतु यहाँ पे ई फोर है क्या, ई फोर है ना यूनिट, तो ई फोर में गुणा कितने का होगा, देखो दो सौ के बराबर है या दो सौ से बड़ा है तो दस रुपए होगा कि नहीं होगा, और दो सौ से कम होगा तो डबल कोट में क्यों नहीं लिख रहे बताओ जरा, आंसर लाना हमको है ना, अगर आंसर नहीं लाना है तो आप डबल कोट में लिख सकते हैं। अगर इसी के अगल बगल में हम डबल कोट लगा देते हैं तो जैसा लिखे वैसे प्रिंट हो जाएगा, गुणा भाग होगा क्या, नहीं। तो कैलकुलेशन करना हो, नंबर लिखना हो जब भी, तो बिना डबल कोट के ही लिखना है, समझ गए। तो ये समझ में आया कि नहीं, जब भी ई फोर बड़ा हो जाएगा या बराबर हो जाएगा किसके, दो सौ के, तो क्या हो जाना चाहिए, जो ई फोर में लिखी वाली वैल्यू है उससे गुणा हो जाए किसका, दस का। और जब भी ई फोर जो है ये कंडीशन गलत होती तो ऑटोमेटिक क्या हो जाए, पाँच से गुणा हो जाए, ठीक है। तो ब्रैकेट बंद कर दें, क्या कर देते हैं, और करें एंटर। देखो एंटर करें तो क्या आ गया, अब ये वैल्यू कितनी है, दो सौ से कम, गुणा करके देखो जरा पाँच से ही होगा, पाँच से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह थी, पंद्रह पचे पचहत्तर ही आएगा ना, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौसठ, पंद्रह पचे पचहत्तर, एक शून्य लगा दो तो कितना आ गया, पाँच के हिसाब से ही हुआ ना कि दस के हिसाब से हुआ। एक सौ निन्यानवे भी करेंगे तो कितना आ रहा देखो जरा, पाँच के हिसाब से हुआ। और अगर हम कर देते हैं दो सौ, अब किसके हिसाब से हुआ देखो जरा, 200 का 5 के हिसाब से करेंगे तो 1000 आएगा, पर अभी किसके हिसाब से हुआ 10, क्योंकि हमने कंडीशन लगाए थे जब भी ई फोर बड़ा हो जाएगा या बराबर हो जाएगा 200 के तो गुणा किससे होगा 10 से, नहीं तो हर समय कंडीशन लगी कि 5 से गुणा होना चाहिए। समझ गए? अब ऐसी सब में लगा लोगे, ठीक है। मैं इसको डाउन कर देता हूँ, डाउन मतलब समझ रहे हैं, कंट्रोल डी। ये देखो, अब देखो जहां जहां 200 के ऊपर होगी वहां किससे गुणा हुआ होगा 10 से। देखो 10 से गुणा 10 से गुणा, और यहाँ पंचानवे है तो किससे गुणा हुआ 5 से। अब बोल रहा है टैक्स, टैक्स भी लगता है, लगता है कि नहीं लगता? तो अब बताओ मुझे, टैक्स सबके लिए समान रहेगा, कमर्शियल के लिए अलग और होम प्लान के लिए अलग? अलग अलग ही रहेगा। जब रेट अलग है तो टैक्स भी अलग होगा, ठीक है। मतलब जब, जब भी व्यक्ति 200 के ऊपर पहुंच जाए तो उसका जो प्लान है 10% के हिसाब से टैक्स कटना चाहिए, ठीक है। और जैसे ही वो 200 के नीचे आ जाए कितने परसेंट से कटना चाहिए, 5। मतलब अमाउंट में जुड़ के आएगा टैक्स की फिर घट जाता है, टैक्स जुड़ता है ना, जुड़ कर आता है, ठीक है। जैसे आप देखते हैं ना कोई चीज़ आप लो तो उसमें सर्विस टैक्स, सर्विस टैक्स जुड़कर आता है 12% और जुड़ी वाली राशि आपको पे करना होता है कि घटाना पड़ता है, जोड़ना पड़ता है। तो यहाँ पे जो टैक्स निकल कर आएगा इस राशि में तो निकलेगा, पर उसी में जुड़ने के बाद टोटल हमको पे करना होता है। और अगर लास्ट डेट के बाद पे करे हैं तो पेनाल्टी भी जुड़ेगी, ये भी देखने को मिलेगा। तो चलो यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, इक्वल लगाते हैं और फिर से क्या लगेगा, इफ। अब यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखना, देखो हमको चेक क्या करना है, यूनिट ही चेक करना, यूनिट चेक करते। यूनिट में क्या है बताओ जरा, ई फोर है क्या? ई फोर बड़ा है बराबर किसके, वही सिस्टम है सेम टू सेम। बस कंडीशन ध्यान रखना है कि अमाउंट कहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है ये अमाउंट, एफ फोर में। तो बताओ मुझे 10% इसका निकालोगे कि यूनिट का निकालोगे, अमाउंट का निकालोगे? यूनिट का तो निकालोगे नहीं, यूनिट सिर्फ कंडीशन के लिए, मतलब पैरामीटर बना दिए कि भाई यूनिट के आधार पर चेक किया जाएगा, पर कैलकुलेशन किसके आधार पर किया जाएगा, अमाउंट। तो अब मुझे बताओ जब हम अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो एफ फोर लेंगे कि ई फोर? एफ फोर, ये ध्यान रखना बस, नहीं तो उसी में गुणा कर दिए 10% निकाल के 20 रुपये जोड़ लिए, ऐसे हम गलत हो जाएगा, ठीक है। परसेंट कैसे निकालते पता है कि नहीं, गुणा करे और यहाँ पे निकाले 10 और फिर, फिर क्या लगाते, डिवाइड में 100 लगाते कि नहीं लगाते परसेंट निकालने के लिए। और परसेंट का मतलब अगर अपन ये लगाए तो नहीं चलेगा, ये भी इसका मतलब भी परसेंट ही है, तो इतना ही लगा देना। चलो कंडीशन क्या लिखे, अगर ई फोर बड़ा है या बराबर किसके, 200 के। ये देखो जो ई फोर है बड़ा है या बराबर किसके, तो जो अमाउंट लिखी है उसका कितना परसेंट आए, और अगर गलत है ये कंडीशन तो कितना परसेंट आना चाहिए, कितना आना चाहिए, समझ गए कि नहीं। देखो राशि कैलकुलेट किससे हो रही है, अमाउंट से, और कंडीशन किस पे लगा रहे हैं हम, बंद कर दें।
देखो यहाँ कितना निकल कर आया, क्यों निकल कर आया दोस्तों, दस परसेंट निकला, ठीक है। मान लो यहाँ डेढ़ सौ कर देते तो कितना है, ये तो पाँच के हिसाब से हो गया। अब कितना परसेंट है ये, दस परसेंट आता तो पचहत्तर रुपये आता, पर पचहत्तर का आधा कितना हो जाएगा, तो कितना परसेंट आया, पाँच, है ना। तो दस परसेंट कब आएगा समझ गए। मान लो आप ढाई सौ लेते हो तो ढाई सौ का दस, देखो ढाई सौ का जो गुणा करेंगे अपन दस से कितना आ जाएगा, और उसका दस परसेंट है ना। पेनाल्टी कब लगेगी बताओ मुझे। चलो इसको भी डाउन कर दें, देखो सब में निकल कर आ गया होगा, ये देखो ये आया, किसी में तीन सौ आया, किसी में पाँच सौ आया, क्योंकि पाँच हज़ार है, है ना, पाँच हज़ार में दस परसेंट निकलेगा। यहाँ देखो पेनाल्टी कब लगेगी बताओ जरा, डेट से ही नहीं ना, मतलब कैलकुलेट करेंगे अपन कि भाई अगर ये जो डेट है ये डेट बड़ी होना चाहिए कि ये डेट बड़ी होना चाहिए, बट लास्ट डेट बड़ी होना चाहिए। ये हमेशा कैसी रहना चाहिए, छोटी, छोटी या बराबर, छोटी और बराबर रहे तब पेनाल्टी नहीं लगेगी, क्योंकि बराबर में कहाँ लगेगी, बारह तारीख को भी पे कर सकते हैं ना कि नहीं कर सकते, लास्ट शाम के पाँच बजे तक पे कर सकते हैं। अभी तो ऑनलाइन हो गया तो रात तक कर सकते हैं, परंतु उसके बाद क्या लगेगी, पेनाल्टी। तो इसका मतलब ये जो ये वाली पे डेट है वो इसके बराबर रहना चाहिए या इससे छोटी रहना चाहिए, समझ गए। तो सेल देखो जरा कौन कौन सा है, डी फोर है और सी फोर, तो इक्वल लगाएंगे, फिर इफ लगेगा, इफ लगा के ब्रैकेट शुरू करो, क्या है बताओ जरा, डी फोर छोटा के लिए लगता है, लगेगा, और बराबर के लिए ये किसके, सी फोर के, मतलब जो पे डेट है वो छोटी रहना चाहिए या बराबर रहना चाहिए किसके, लास्ट डेट के। तो पेनाल्टी लगेगी क्या, नहीं लगेगी, ठीक है। कॉमा लगा के लिख दो जीरो, क्या लिखोगे, जीरो। और अगर बड़ा हो जाता है तो मतलब ये वाली जो डेट है पे डेट वो बड़ी हो जाती है, बराबर भी नहीं रहती है, छोटी भी नहीं रहती है, बड़ी बड़ी हो जाती है, तो क्या होगा, पचास रुपये। ऐसे सिंपल लिख सकते हैं क्योंकि न्यूमेरिक वैल्यू है, न्यूमेरिक वैल्यू को आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। अभी जीरो क्यों आया, हाँ, और अगर वो धोखे से तेरह तारीख को पेड करता तो आ गया पचास रुपये, समझ गए। तो तीनों में क्या लगा है, इफ लगा है ना, और इफ लगाने का तरीका वही सिस्टम है, बस थोड़ा सा अपने को लॉजिक लगाना है। चलो यहाँ नीचे कंट्रोल डी कर दो। अब इसमें बताओ मुझे, अमाउंट भी जुड़ जाएगा, टैक्स भी जुड़ जाएगा और पेनाल्टी होगी तो जुड़ जाएगी, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। तो क्या लगाएंगे, सम, सम लगेगा कि नहीं, ये तो बन ही जाएगा। कहाँ से लगेगा, एफ फोर से लेकर एच फोर, एफ फोर से लेकर एच फोर, एंटर कर दो, देखो टोटल आ गया। और इसको भी क्या करेंगे, कंट्रोल डी आप मत करना, है ना, आप करोगे तो भूल जाओगे। तो कम से कम दस जो व्यक्ति है, दस व्यक्ति में कम से कम फंक्शन तो लगा लेना, तो उससे क्या हो जाएगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। नहीं तो आप सोचोगे कि बन गया ऐसा बोलने के लिए तो हो गया काम, वो कभी नहीं बनेगा। समझ में आई ये? ये देखो अमाउंट क्या था, अमाउंट में अपन ने वही लगाया कि अगर ई फोर बड़ा है किससे, दो सौ से या बराबर है तो दस रुपये से गुणा हो जाए, नहीं तो पाँच से गुणा हो जाए। और अगर यहाँ टैक्स की बात करें तो फिर से वही बड़ा छोटा, पर अब अमाउंट कहाँ से निकलेगा, अमाउंट वाले से, मतलब टैक्स की राशि कहाँ से आ रही है, अमाउंट से। तो कितने परसेंट से, देखो गुणा वही कर रहा है पर सिर्फ लास्ट में क्या लग रहा है, और यहाँ भी परसेंट। और पेनाल्टी में क्या हो रहा है, देखो पेनाल्टी में बड़ा छोटा डेट के हिसाब से दिखा रहा है अपन ये वाला, ठीक है। आप इसका उल्टा पुल्टा भी कर सकते हैं, पर एज it is ऐसे कर लेना आप, अभी दिमाग मत लगाना ज़्यादा। चलो ये तो हो गया हमारा क्या, Electricity Bill. अब हम एक नई सीट बनाते हैं। देखो एक और लिखा है यहाँ स्कोर कार्ड, बन जाएगा कि नहीं, बन जाएगा। देखो चार सब्जेक्ट है, चारों सब्जेक्ट का टोटल निकालना बनेगा, परसेंट निकालना, ग्रेड निकालना, फेल पास है कि नहीं कैसे निकालोगे कि भाई ये जो तीनों चारों चीज़ है ये मिनिमम रिक्वायरमेंट तैंतीस नंबर से ऊपर है, तो यहाँ क्या जाना चाहिए, पास। और रैंक वाला फंक्शन मैंने ऑलरेडी बता दिया हूँ, बताया है। तो रैंक लगाना आपको इन सब में, मतलब जैसे रैंक कहाँ से लगाओगे आप, ये जो परसेंट लिखा नहीं ये वाला, ये परसेंट से निकालोगे रैंक आप, कि भाई जिसका परसेंट ज़्यादा होगा वो ऑटोमेटिक रैंक वन आ जाएगी। देखो रैंक वन किसकी आ गई, इसकी, ठीक है। उदाहरण के लिए यहाँ पे देखो कोई व्यक्ति, आ, देखो ये परसेंट जीरो क्यों आया बताओ मुझे, ये चालीस नंबर से कम मिल गया होगा उसको, इसलिए नाइन्टी फाइव कर दो। देखो यहाँ पे एक नंबर आ गया, क्यों, क्योंकि ये भी पास हो गया ए ग्रेड, ठीक। और ए ग्रेड वाले कैसे है, ग्रीन कलर। ये ग्रीन कलर कैसे आया बताओ मुझे, कंडीशनल फॉर्मेटिंग, न्यू रूल, और ये लगाते बना था कि नहीं, बन गया था ना। इसको बार बार प्रैक्टिस करना है, ऐसा रहना चाहिए भाई कोई नींद में पूछे तो बता दे, ऐसा प्रैक्टिस कर लेना उसकी। चलो इसको आप बनाकर देखना, इसकी मैं फोटो डाल दूंगा, वही है कॉमन, मार्कशीट बन जाएगी तो ये बन जाएगा, ठीक है। तो इतने ही रहने दूंगा अभी, ठीक है।